City live media के कार्यक्रम हमारा सपना सीबीएसई टॉपर हो सहारनपुर अपना में एक बार फिर आपका स्वागत है। और आज हम बात करेंगे हिंदी की। हिंदी में जो आज हमारे साथ हैं वो नीना भाटिया जी हैं। नीना भाटिया जी सरस्वती विहार स्कूल में हिंदी की टीचर्स हैं और पिछले काफ़ी समय से जो है बच्चों को हिंदी पढ़ा रही हैं। हिंदी भी अब एक ऐसा सब्जेक्ट है, पहले कुछ दिनों पहले की अगर हम बात करें तो माना जाता था कि हिंदी में जो है साठ प्रतिशत अंक की आ जाएँ तो उनको बहुत मान लिया जाता था, लेकिन अब लगातार बच्चों की मेहनत और उनके साथ हो रही टीचर्स की मेहनत को देखते हुए जो है हिंदी में भी 100 में से 100 प्रतिशत अंक बच्चे प्राप्त कर रहे हैं। तो बहुत बड़ी बात नहीं है कि बच्चे जो है अगर हिंदी में 100 प्रतिशत अंक प्राप्त कर लेते हैं तो एक अच्छी परसेंटेज उनकी बन जाती है।
नमस्कार, मैं City Light Media चैनल के द्वारा जो कार्यक्रम चलाया जा रहा है, हमारा सपना सीबीएसई टॉपर हो सहारनपुर अपना, इस कार्यक्रम में उनके साथ हूँ और ये कार्यक्रम मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, छात्रों को प्रोत्साहित करने वाला, जिसके द्वारा अलग अलग विषयों, मैंने इनके पहले भी प्रोग्राम देखे कि अलग अलग विषयों पर किस प्रकार से छात्र अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर सकते हैं, उसके ऊपर ये ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। तो मेरा मानना है कि हिंदी विषय एक ऐसा विषय है, मैं नीना भाटिया सरस्वती विहार स्कूल में हिंदी की अध्यापिका हूँ। मैं पिछले लगभग पंद्रह वर्ष से हिंदी विषय का अध्यापन कार्य कर रही हूँ और मुझे लगता है कि हिंदी विषय एक ऐसा विषय है जिसमें छात्र आसानी से हंड्रेड परसेंट तक मार्क्स ला सकते हैं। सौ प्रतिशत अंक लाना कोई बहुत मुश्किल कार्य नहीं है अगर वो मेहनत करते हैं और एक उचित प्रारूप तैयार करके अपनी तैयारी करते हैं। इसके लिए मेरा उनसे सुझाव है कि अपनी एक हिंदी विषय को वो एक ऐसा विषय लेकर चलें, मानकर चलें, जिसमें वो एक अच्छी तैयारी के साथ अपने सौ प्रतिशत अंक तो ला ही सकते हैं, साथ ही साथ अपनी प्रतिशत जो उनका संपूर्ण प्रतिशत है उसमें भी वो सुधार कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगी कि वो अपठित जो आता है उसको वो बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ें, उसका पूर्ण अवलोकन करें कि उसमें जो प्रश्न हैं उनके बिल्कुल सटीक उत्तर दें, अनावश्यक विस्तार उसमें उत्तर का ना करें। दूसरा, जितने भी पाठ हैं उनकी पाठ्य पुस्तक के जितने भी पाठ हैं उनको वो विस्तार से पढ़ें, क्योंकि तभी वो प्रश्नों के अच्छे से उत्तर दे पाएंगे। प्रश्न उत्तर का भी विस्तार वो अनावश्यक ना करें, जितने शब्दों में उत्तर मांगा गया है उससे ज़्यादा शब्द वो ना लें।
अभ्यास करें, लिखित अभ्यास करें, रोज़ जो अपना वो एक समय निर्धारित करें और उसमें वो लिखित अभ्यास ज़रूर करें, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि बच्चे उत्तर तो उन्हें पता है लेकिन उसको लिखना कैसा है, शब्दों का चयन, भाषा, इस पर वो ध्यान नहीं देते और इस कारण से उनके मार्क्स कट जाते हैं कि उन्हें उत्तर तो पता है लेकिन उत्तर को लिखना कैसे है ये उन्हें नहीं पता रहता। एक बात और मैं कहना चाहूँगी कि सबसे जो ज़्यादा अंकों वाला प्रश्न है पूरे प्रश्न पत्र में वो निबंध है, जिसे अक्सर वो अनदेखा कर देते हैं और वो ये सोचते हैं कि जो निबंध आएगा उसको जैसा तैसा करके लिख देंगे, तो ये उनकी गलती है क्योंकि यही यहीं पर उनके अंक ज़्यादा कटते हैं। तो निबंध भी वो अपने कुछ निबंध तो अच्छे से तैयार करके जाएं और निबंध लिखते समय वो जो संकेत बिंदु दिए हुए हैं प्रश्न पत्र में उनको ज़रूर ध्यान में रखें, उन संकेत बिंदुओं का वो विस्तार करें और कोशिश करें कि निबंध जो शुरू में, शुरुआत में निबंध के और अंत में और बीच में भी कुछ कोटेशंस, काव्य पंक्तियाँ ये सब लिखें। काव्य पंक्तियाँ तो हम अगर हमें नहीं भी आती तो छोटी मोटी तुकबंदी तो हम अपने आप भी कर सकते हैं। तो निबंध लिखते समय वो छोटी उस विषय से संबंधित दो तीन लाइनें ही सही तुकबंदी करके अपनी काव्य पंक्तियाँ बनाकर लिखें, उससे निबंध में प्रभाव अच्छा पड़ता है। और निबंध का जो शुरुआत है और जो अंत है वो बहुत सटीक होना चाहिए। पत्र और उसके बाद विज्ञापन आता है उनका, विज्ञापन का भी जो इनके प्रारूप हैं उनको वो ध्यान में रख कर चलें कि जो पत्र है उसका भी प्रारूप, उसके जो जो भी उनके बिंदु हैं उनको ध्यान में रख कर चलें। विज्ञापन में भी जैसा भी उनको बताया गया है कि उसमें पेन से ही, अब जैसे कि बोर्ड ने पिछले वर्ष भी मना कर दिया था कि कोई कलर्ड पेन नहीं इस्तेमाल करेंगे या दूसरे कुछ भी ऐसा इस्तेमाल नहीं करेंगे कलर्स वगैरह का, तो वो ब्लू पेन ही अलग अलग तरह के लेकर जाएं जिससे वो चित्र वगैरह बनाएं। अगर चित्र नहीं भी बना पाते तो जिस प्रकार से उन्होंने विज्ञापन बनाना है वो विज्ञापन बनाएं। और जो मुख्य बात है वो तो मैं यही कहना चाहूँगी कि विस्तृत अध्ययन बहुत ज़रूरी है, कि पाठ ज़रूर पढ़ें, सिर्फ प्रश्न उत्तर अभ्यास के पढ़कर ना जाएं, क्योंकि ज़्यादातर विद्यार्थी यही करते हैं कि सिर्फ अभ्यास के प्रश्न पढ़ लिए और उन्हीं के आधार पर बस उनकी तैयारी हो जाती है। तो प्रश्न जितने भी पाठ हैं आपकी पाठ्य पुस्तक में उनको ज़रूर पढ़कर जाएं, क्योंकि उस आप अपनी लैंग्वेज में उनके उत्तर लिखें और तभी अच्छा रहेगा।
सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगी कि जो खंड हमारे जो <clears throat> हिंदी में खंड आते हैं वो उसी के अनुसार हैं, वो खंड के अनुसार ही अपना प्रश्न पत्र को जो करें, क्योंकि जो हमारा सबसे ज़्यादा समय लेते हैं वो निबंध पत्र होते हैं, बच्चे उसमें ज़्यादा समय, तो वो हमारा खंड ही लास्ट वाला है। अंतिम खंड हमारा खंड घ है जिसमें निबंध पत्र इत्यादि आते हैं। और जो प्रश्न आपको नहीं आता उसके लिए आप स्थान छोड़ दें, क्योंकि आप यहाँ तहाँ प्रश्न के उत्तर करते हैं तो वो एक अच्छा इम्प्रेशन नहीं पड़ता। तो आप उसके लिए एक, हमें पता है कि हमने दो नंबर का हमारा प्रश्न है तो हमारा ये प्रश्न चार पांच पंक्तियों में आ जाएगा, तो हम उस पर समय ज़्यादा व्यर्थ ना गंवाएं, जो प्रश्न हमारे आगे हैं उन पे चलते रहें। लेकिन हमें ये ध्यान में रखना है कि हमें खंडानुसार ही प्रश्न करना है। प्रश्न पत्र को हल करें, भले ही हम एक खंड, जैसे मैं, मुझे लगता है कि मेरा खंड ख बहुत अच्छा है, मेरी तैयारी बहुत अच्छी है खंड ख की, तो मैं पहले सबसे खंड ख कर लूँ, लेकिन पूरा खंड ख मैं एक ही जगह पर करूँ। ये नहीं कि खंड ख का एक प्रश्न यहाँ कर दिया, दूसरा प्रश्न कहीं और कर दिया, तो इस प्रकार से ना करूं। और खंड पूरा एक जो मुझे बहुत अच्छे से आता है मैं उस खंड को पहले लूं, उसे खंड को पहले करूं, लेकिन पूरे खंड को एक साथ करूं।
नीना मैम, एक चीज़ हमें क्या उपयोगी है?
बहुत बड़ी भूमिका है लिखाई का, हमारे स्पष्ट होना, साफ होना बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर जो हमारे लिटरेचर सब्जेक्ट्स हैं, इनमें लिखाई का बहुत बड़ा योगदान है हमें अच्छे अंक दिलवाने में। तो हमारा जो लेख है वो साफ़ होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, हमें कितना अंतर लेना है, पैराग्राफ कहाँ पर ख़त्म करना है, इन सब बातों का हमें बहुत ध्यान रखना चाहिए।